36 गड़ में लोगसभा के दूसरे चरण की वोटिंग आज साम 5 बजे खत्म हो गई लोगतंत्रे के इस महापरों में आज एक बार फिर नक्सलियों निम्मचदान को प्रभावित करने लेकिन वोटरों ने लाल आतं को करारा जवाब देने घर से बाहर निकले और वोटिंग कर अपना राष्ट धर्मरी भाया यहाँ वोटिंग प्रतिसत 37 फिस्दी रहा है हलाकि यह आखड़े अभी पस्ट नहीं है यह आखड़े कल तक बड़ भी सकते हैं वहीं ओवराल महासमुन, कांकेर और राजवान काउन लोग सबस सीट की वोटिंग प्रतिसत की बात करें तो 71 फिस्दी वोटिंग होने के संकेत मिल रहे हैं लोगतंत्रे की इस महापरों में सबसे खास यह रहा की कंवरधा जिले के सास पूल लुहारा में 108 साल की महिला ने मजदान किया विल जेयर की सहाथा से पहुँची महिला ने वोटिंग का लोगों से मजदान करने की अपील की इधर महासमुन में भी 65 साल की महिला ने गजब का सहास दिखाते हुए वोटिंग, पूर्व सीम रमन सी ने अपने निर्वाचन छेत्र कमर्धा में वोट डाला, उनकी पतनी विड़ा सी, बेटा अभिशेक और बहु एश्वर्या ने भी वोट डाला, इस दोरान रमन सी ने 11 सीटों पर जीत का दावा किया मानपूर मोहला मिनक्सेलियों ने आईडियो ब्लास्ट कर मजदान को प्रभावित करने की कोशिज की, इस हमले में ITBP का जवान घायल हो गया, बावजूद यहां वोटिंग प्रतिशत 70 फिसदी रहा, हाला कि अभी तक इस पस्ट अंकड़े नहीं आये हैं डोक्तंतर की इस महापरों में आज नय वोटरों में जबरदस उस्साह नजार आया, मजदान को लेकर दुलहा दुलहनों ने वोट देकर मद्दाताओं से वोटिंग करने की अपील की, कांकेर के पोलिंग बुथ में एक मद्दान कर्मी की हार्ट अटेक आने से मौत हो गई अंकेर के आमाबेडा के तेवडा के ग्रामिनों ने चुनाओ का बहिसकार कर दिया, मौलभुच सुविधाओं की मान कर रहे गाओं वालों ने वोट नहीं दिया इधर गरियाबन के आधा दर्जन गाओं के वोटरों ने भी मद्दान नहीं किया कमर्धा के सहस पुल लुहारा में 108 साल की महिला ने मद्दान किया महासमुन में 65 साल की महिला ने भी गजब का सहस दिखाते हुए मद्दान किया फेपड़े की कंबेर वीमारी से चूज रही बसंती वोट देने के बाद अस्पताल में भरती हुई तीन लोग सबा क्याती सम्यदन सिन मद्दान केंद्रों में तीन बज़े के बाद वोटिंग खत्म हो गई तीन लोग सबा चेत्रों में 71.9% मद्दाताओं ने अपने मत अधिकार का उप्योग किया सरवधिक 72.37% मद्दान कंकेर में जबकि सबसे कम और 60.26% मद्दान महा समुद में हुआ जबकि वी आईपी सीट मानी जा रही राजणान गाउं में 71.76% बोटिंग होई अधिकारी के मताबिक इन आकड़ों में बदलाव हो सकता है क्योंकि मत्दान के अंतिम आकड़े आने भी बाकी है